हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पीरियोडिक टेबल सीरीज़ का इलेवेंथ वीडियो रहेगा और आज के वीडियो में अपन बात करेंगे एप्लीकेशंस ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है। और इसी में सबसे फर्स्ट आपका एप्लीकेशन रहेगा नॉमेनक्लेचर। फर्स्ट क्या रहेगा आपका? Nomenclature of compound. Nomenclature of compound का मतलब क्या हुआ कि अगर अपन बात करें कि भाई एच सी एल की बात करें, किसकी बात करें? एच सी एल की। तो एच सी एल को आप क्या बोलते हो कि भाई एच सी एल का नाम क्या होगा आपका? हाइड्रोजन क्लोराइड। एच सी एल का नाम क्या होता है आपका? हाइड्रोजन क्लोराइड, ठीक है। तो यही ये चीज़ कैसे पता चला आपने को कि भाई इसको हाइड्रोजन क्लोराइड ही बोलते हैं, क्लो, क्लोरीन हाइड्राइड क्यों नहीं बोलते इसको? तो वो चीज़ अपन यहाँ पे बात करते हैं। और एक और चीज़ कि भाई यहाँ पे जो नॉमेनक्लेचर की बात कर रहे हैं वो अपन सिर्फ बात करेंगे only for binary compound. Only for किसकी बात करेंगे अपन? बाइनरी कंपाउंड की बात करते हैं। अब अगली बात आती है कि भाई बाइनरी कंपाउंड का मतलब क्या हुआ? उसमें बोलते हैं compound form by formed from two non metal are called binary compound. Condition क्या है? दोनों चीजें आपके पास क्या होने चाहिए, वो दोनों आपके पास एलिमेंट नॉन मेटल रहने चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इसमें लिख लेना कि भाई बाइनरी कंपाउंड का मतलब क्या होता है, ठीक है। अब इसका रूल क्या होता है ये लिखने का कि भाई अगर आप नॉर्मल एच सी एल को ही सोचो, नॉर्मल किसको सोचो, एच सी एल के बारे में ही सोचो, तो इन दोनों में बताओ कौन किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा, हाइड्रोजन की कि क्लोरीन की? तो आप बोलोगे हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या रहेगा, कम, क्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, ज़्यादा। तो इसके नॉमेनक्लेचर का रूल ये रहता है कि जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम रहेगा उसका नॉर्मल नाम लिख दो। फॉर एग्जाम्पल एच सी एल में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम किसका है, हाइड्रोजन का, तो हाइड्रोजन का आप नॉर्मल नाम लिख दो, क्या लिखा, हाइड्रोजन। और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ आप क्या ऐड कर दो, आइड। क्या ऐड कर दिया अपन ने, आई डी ई, ठीक है। अगर फ्लोरीन रहता, अगर यही क्या रहता आपका, एच एफ होता। अब बताओ इसमें से किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, हाइड्रोजन का। किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, फ्लोरीन का। तो इसका नाम क्या हो जाता, हाइड्रोजन फ्लोराइड। तो रूल क्या हो जाता है कि भाई लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का नाम जैसा का वैसा लिख दो, उसके बाद क्या लिखना आप, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट का नाम लिखना और साथ में क्या ऐड कर देना आप, आइड। साथ में क्या ऐड कर देना आप, आइड क्या कर देना, ऐड कर देना। इतनी चीज ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब वन बाय वन बता सकते हो, जैसे आई सी एल हुआ तो आई सी एल में बताओ किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, आयोडीन की क्लोरीन, तो आप बोलोगे क्लोरीन। तो आप इसका नाम क्या आ जाएगा, आयोडीन क्लोराइड। इसका नाम क्या आ जाएगा, आयोडीन क्लोराइड। अगर एफ सी एल की बात करते हो या सी एल एफ की बात करते हो तो सी एल एफ में क्या रहेगा, क्लोरीन फ्लोराइड। इसका नाम क्या होगा आपका, क्लोरीन फ्लोराइड। अगर बी आर बी आर सी एल हो गया तो इसका नाम क्या आ जाएगा आपका? ब्रोमीन क्लोराइड, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहीं पे क्या आ गया आपका? पी सी एल थ्री आ गया, इन दोनों में बताओ किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा आपका? क्लोरीन का, तो इसका नाम क्या रहेगा? फॉस्फोरस, और कितने क्लोरीन है? तीन, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? फॉस्फोरस ट्राई क्लोराइड, ठीक है, इतनी चीज। नेक्स्ट, अगर यहीं पे क्या होता आपका पी सी एल फाइव, तो लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव फॉस्फोरस, तो इसका नाम क्या हो जाता? फॉस्फोरस, क्लोरीन कितना है? पांच, पेंटा क्लोराइड, तो इसका नाम हो जाता फॉस्फोरस पेंटा क्लोराइड, ठीक है। अगर जैसे यहाँ पे बात करें सी एल टू ओ हुआ, ठीक है, अब यहाँ पे क्लोरीन दो हुआ तो इसका नाम क्या हो गया? डाई, डाइक्लोरीन, और लास्ट में क्या आ जाएगा? ऑक्सीजन का क्या आ जाएगा? ऑक्साइड। ओ एफ टू का नाम क्या आ जाएगा? ऑक्सीजन डाईफ्लोराइड, ठीक है। आई बी आर का नाम बता सकते हो iodine bromide, B R C L का नाम क्या रहेगा? ब्रोमीन क्लोराइड। तो इजीली कोई भी आपका बाइनरी कंपाउंड दिया हुआ हो उसका आप क्या बता सकते हो, इजीली उसका नेम क्या कर सकते हो आप बता सकते हो। इतनी चीज क्लियर हुई। तो फर्स्ट ये क्या होगा आपका एप्लीकेशन ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का क्या हो गया? नॉमेनक्लेचर ऑफ कंपाउंड। क्या होगा आपका? नॉमेनक्लेचर ऑफ कंपाउंड। इतनी बात ठीक है, किसी के कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट, अब इसके बाद आता है सेकंड पॉइंट पे आता है आपका प्रिडिक्शन ऑफ, सेकंड पॉइंट पे क्या आता है आपका? Prediction of nature of bond. क्या रहेगा आपका? Prediction of nature of bond. इसका मतलब क्या हुआ, अपने को प्रिडिक्ट करना है कि भाई वो पर्टिकुलर बॉन्ड आपका कोवलेंट है या आयनिक है, ठीक है। तो अपन बात करेंगे कि अगर एक्स, अगर आपके पास कोई कंपाउंड हुआ ए टू, आपके पास क्या कंपाउंड हुआ, ठीक है, ए टू की जगह आप बेटर है कुछ और लिख लेते हैं। अगर मान लो आपके पास कंपाउंड हुआ है ए बी, ठीक है, ए बी कंपाउंड है। अब अपने को बताना है कि भाई साहब इसका नेचर क्या है, कोवलेंट है, आयनिक है या क्या रहेगा। तो अपन बोलते हैं कि अगर ए और बी का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम हुआ, क्या हुआ, अगर ए और बी का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम हुआ तो आप बोलोगे कि भाई ये बॉन्ड कौन सा होगा आपका, कोवलेंट बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड होगा आपके पास, कोवलेंट। और अगर इन दोनों का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम नहीं हुआ तो क्या बोलोगे आपके पास पार्शियली आयनिक है और पार्शियली क्या होगा आपका, कोवलेंट। अगर दोनों का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम नहीं हुआ तो क्या बोलोगे आपके पास आयनिक भी रहेगा और क्या होगा आपका, कोवलेंट भी रहेगा। इतनी चीज ठीक है, ठीक है। तो अभी एक फॉर्मूला रहेगा, ये वाला फॉर्मूला आप लोगों को क्या करना रहेगा, याद करना रहेगा। ये फॉर्मूला क्या करना पड़ेगा आप लोगों को, याद करना रहेगा। ये क्या रहेगा, परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर। क्या होगा, परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर। वो किसके इक्वल होगा, वो इक्वल होगा 16 multiply by delta plus thirty, plus thirty नहीं three point five plus 3.5 डेल्टा स्क्वायर। ये किसका फॉर्मूला आ गया आपका? परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर। और डेल्टा का मतलब क्या हुआ? डिफरेंस। किस चीज के डिफरेंस की बात कर रहे हैं अपन? Electronegativity of A minus electronegativity of क्या रहेगा आपका? बी। और आप सिर्फ बात करोगे उनके डिफरेंस के न्यूमेरिकल वैल्यू की, कि फॉर एग्जांपल अगर एक का वैल्यू हुआ इलेक्ट्रोनेगेटिव 2 और दूसरे का हुआ आपका 2.5, तो आप क्या बात करोगे? आप ओनली कंसीडर करोगे 0.5, सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करोगे, प्लस 0.5 माइनस 0.5 ऐसे वगैरह की बात नहीं करोगे। तो अभी अपने पास एक फॉर्मूला आ गया, वो क्या बताएगा आपको? परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर। और परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर का क्या फॉर्मूला रहेगा? 16 multiply by delta plus 3.5 into delta square. और डेल्टा स्क्वायर का मतलब, डेल्टा का मतलब क्या हुआ? Difference between electronegativity. Delta का मतलब क्या होगा आपका? Difference between electronegativity. इतने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अभी अपन क्या करते हैं, एक न्यूमेरिकल सॉल्व कर लेते हैं, कि एक न्यूमेरिकल भी अपन क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं कि भाई अपने को क्या पूछा है। और इस, इस न्यूमेरिकल के बेसिस पे एक और स्टेटमेंट भी अपन याद रख लेंगे कि अगर अपन आयनिक कैरेक्टर की बात करें कि भाई कोई भी, ठीक है, अपन ionic character, percentage ionic character की बात कर रहे हैं, तो अगर पीरियडिक टेबल में बात करें कि मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट कौन है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट का मतलब क्या हुआ? ऐसा एलिमेंट जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, मिनिमम। तो अपन बोलते हैं on moving down to the group electropositive character क्या होगा, इंक्रीज करेगा, और on moving left to right जाने पे इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर क्या होगा आपका, डिक्रीज करेगा। इतनी चीज ठीक है। इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर का मतलब क्या हुआ कि भाई साहब आप बात कर रहे हो आयनाइजेशन एनर्जी की, ठीक है, इतनी चीज। इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर का मतलब आयनाइजेशन की बात करते हैं। और सबसे मिनिमम आयनाइजेशन एनर्जी किसका होता है, मिनिमम आयनाइजेशन एनर्जी किसका होगा आपका, सीजियम का। और अगर आयनाइजेशन एनर्जी मिनिमम हुआ तो आपका इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर क्या होगा, मैक्सिमम रहेगा। ऐसा कोई क्वेश्चन अपन ने डीपीपी या एक्सरसाइज में क्वेश्चन डिस्कस किया था जहां पे पूछा था मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर किसमें रहेगा, तो वो इनडायरेक्टली आपको पूछना चाह रहा है कि इनमें से किसका आयनाइजेशन एनर्जी क्या है, मिनिमम है। इतना पॉइंट क्लियर हुआ सब लोगों के, ठीक है। अब इसके बाद आता है नेक्स्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर। दूसरा क्या रहेगा आपका, इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर। तो अगर अपन इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर की बात करें तो आपके पास नॉन मेटल कैरेक्टर की बात करें तो वो क्या होगा आपका, फ्लोरीन। नॉन मेटल कैरेक्टर की बात करें तो क्या होगा आपका, फ्लोरीन। तो मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट अपने पास आ गया सीजियम।
और मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट क्या आ गया अपने पास? फ्लोरीन। मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर क्या आ गया आपका? फ्लोरीन। तो अपन बता सकते हैं कि भाई इसके लिए डेल्टा का वैल्यू क्या होगा? Delta is equal to four minus point seven is equal to कितना है आपका? Three point three is equal to कितना है आपका? Three point three. इतनी चीज क्लियर हुई। तो अगर इसके परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर की बात करें तो फॉर्मूला लिखा था sixteen into delta plus three point five into delta square. तो वैल्यू फॉर्मूला में वैल्यू पुट कर दो तो percentage ionic character is equal to क्या आ जाएगा आपका? Percentage ionic character is equal to sixteen into three point three plus three point five into three point three का स्क्वायर। और इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो आपको क्या मिलेगा? अप्रॉक्स 92% मिलेगा। अपने को अप्रॉक्स नाइन आयनिक कैरेक्टर कितना मिला? 92%। अप्रॉक्स आयनिक कैरेक्टर कितना मिला? 92%। फॉर एग्जाम्पल अगर एक, एक आपका होमवर्क में एक क्वेश्चन लिख लो कि आपको बताना है एच एफ बॉन्ड के लिए परसेंटेज आयोनिक कैरेक्टर क्या रहेगा। किसके लिए? हाइड्रोजन फ्लोराइड के केस में परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर आपको बताना रहेगा। ठीक है, अब वापस से बात करते हैं 92% पे। वापस से कहां पे बात करते हैं? 92% पे। अपने को पहले क्या लग रहा था कि भाई, अ, मोस्ट आयनिक कैरेक्टर किस में रहेगा कि भाई मैक्सिमम इलेक्ट्रोपॉजिटिव वाला एक एलिमेंट ले लो और दूसरा क्या ले लो, मैक्सिमम इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला, कि भाई एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा दूसरा इलेक्ट्रॉन क्या कर लेगा, गेन कर लेगा, और आपके पास कौन सा बॉन्ड आ जाएगा, आयोनिक। ऐसा अपन सोच रहे थे कि अपन सोच रहे थे कि भाई अगर ऐसा होता मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव और मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला लेते, अपन एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई यहाँ पे परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर कितना आना चाहिए था, 100 आना चाहिए था, बट अपने को वैल्यू क्या मिला, 92। अपने को वैल्यू क्या मिला, 92। तो इसकी हेल्प से एक अपन नोट करके भी एक स्टेटमेंट लिखना, इसकी हेल्प से पता चला अपने को कि neither any bond is 100% ionic nor 100% covalent. तो एक स्टेटमेंट लिखना नोट करके, neither, neither any bond is 100% ionic nor 100% covalent, nor 100% क्या होगा आपका, कोवलेंट। कि भाई अपन एक्सपेक्ट कर रहे थे कि 100% आयनिक आना चाहिए, आयनिक कितना आया 92, तो आपके पास इसमें कोवलेंट कैरेक्टर कितना आया आपका 8%। तो इस फॉर्मूले की हेल्प से अपने को क्या पता चला, कोई भी बॉन्ड न तो 100% आयनिक रहेगा, नहीं आपका क्या रहेगा, 100% कोवलेंट रहेगा। इतनी बात याद रहेगी सब लोगों के, ठीक है।
तो ये तो अपन ने स्टेटमेंट लिखा। अब कुछ चीजें आती है अपने पास कि न्यूमेरिकल भी अपने को सॉल्व करने रहेंगे। अपने को क्या रहेगा, कुछ न्यूमेरिकल्स भी अपने को सॉल्व करना रहेगा। तो एक काम करना, नोट करके ये वाली वैल्यू भी आप लिख लेना। नोट करके क्या करना, ये वाला वैल्यू भी लिख लेना। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट क्या होगा, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आपका 0.7 होगा, इसका मतलब 50% आयनिक कैरेक्टर है और 50% कौन सा कैरेक्टर होगा, कोवलेंट। 50% आयनिक और 50% क्या होगा, कोवलेंट। और, और अगर इनका डिफरेंस 1.7 से ज्यादा हुआ, इसका मतलब कौन सा कैरेक्टर ज्यादा होगा, आयनिक कैरेक्टर। कौन सा कैरेक्टर ज्यादा होगा, आयनिक कैरेक्टर। और लेस देन 1.7 हुआ तो आप बोलोगे कोवलेंट कैरेक्टर आपके पास क्या होगा, ज्यादा रहेगा। तो सिर्फ इसी फॉर्मूले के बेसिस पे अपन ये बता सकते हैं कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आपका ज्यादा हुआ तो आपके पास आयनिक कैरेक्टर क्या होगा, ज्यादा। आपके पास आयनिक कैरेक्टर क्या होगा, ज्यादा। ठीक है, अब ये यूज कहां पे होता है, तो कुछ न्यूमेरिकल आपको या कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेगा, वहां पे पूछेगा इस बॉन्ड में कौन सा कैरेक्टर ज्यादा होगा, आयनिक, कोवलेंट या आपके पास मिक्सचर रहेगा। ठीक है, वो आप आराम से इस फॉर्मूले को यूज करके बता सकते हो। और दूसरा किस टाइप का क्वेश्चन आएगा, या तो आप आपको डायरेक्टली बोल देगा, जैसे एच एफ के केस में कैलकुलेट करो percentage ionic character. H F के केस में क्या कैलकुलेट करो, परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर। इतनी चीज क्लियर हुई, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अब एक और चीज सुनना कि अगर अपन बात करें किसकी, आयनिक कैरेक्टर वाले में बात करें कि भाई अगर आपके पास एक, एक अगर अपन बात करें ए बी, ठीक है, अगर ए बी वाला 100% आयनिक बॉन्ड होता तो क्या होता, ए पे पॉजिटिव चार्ज आ जाता और बी पे क्या आता आपका, नेगेटिव चार्ज आता। ठीक है, अगर यही आपका कोवलेंट बॉन्ड रहता तो आपके पास क्या रहता, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होता। आपके पास क्या होता, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। और साथ में अपन बोलते कि भाई जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगा, आप क्या बोलोगे, जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा हुआ उस पर कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियली नेगेटिव। और जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगा उस पर कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियली पॉजिटिव। इतनी चीज ठीक है। आयनिक में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं था, डायरेक्टली आपके पास एनायन और कैटायन फॉर्म कर गया। कोवलेंट में पार्शियली पॉजिटिव और पार्शियली नेगेटिव चार्ज आएगा आपका। और एक चीज अपन ने बोला था, force of attraction directly proportional to Q one Q two upon R square. जब बोहर मॉडल की अपन ने बात की थी तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का ये फॉर्मूला है। इसका मतलब अगर इन दोनों पे जितना चार्ज, चार्ज होगा उतना ही ज्यादा इनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, और अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा हुआ तो आप बोल सकते हो बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगा आपका, ज्यादा होगा। बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगा, ज्यादा रहेगा। इतनी चीज क्लियर हुई। तो कई बार क्या आता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे अपने को बॉन्ड स्ट्रेंथ भी बताने को आ जाता है। चार ऑप्शन दिया रहेगा और पूछ लेगा इनमें से किसका बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगा, मैक्सिमम रहेगा। आपको सिंपल सा लॉजिक सोचना है कि अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा हुआ, इसका मतलब ये दोनों मॉलिक्यूल या ये दोनों एटम एक दूसरे को क्या करेगा, और ज्यादा क्लोजली या ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से होल्ड करके रखेगा। और अगर अट्रैक्शन ज्यादा हुआ तो आप बोल दोगे इस बॉन्ड का स्ट्रेंथ क्या होगा, ज्यादा रहेगा। तो ये चीज सबको क्लियर हुआ कि अगर आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, अगर आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा हुआ तो आपके पास पर्टिकुलर ये बॉन्ड स्ट्रेंथ भी क्या होगा, ज्यादा रहेगा। ठीक है, इतनी चीज ओके। अब एक बोलेगा कि अब ठीक है, किसी के माइंड में ये भी आना चाहिए कि सर अभी तो आप नॉर्मल इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कुछ बोल रहे थे, डिफरेंस कहाँ से पिक्चर में आ गया? डिफरेंस ऐसे पिक्चर में आ गया कि मान लो एक आपका यहाँ पे क्या है, आपका फ्लोरीन है, एक फ्लोरीन है और दूसरा क्या है, हाइड्रोजन है। और एक इसी में, इसी के साथ कंपेयर करने के लिए एक और है हाइड्रोजन के साथ क्या है, ऑक्सीजन है। ठीक है, एक अपन कंपेयर कर रहे हैं कौन सा, ठीक है, या बेटर है अपन नॉर्मल इनको कंपेयर कर लेते हैं। एक है आपका हाइड्रोजन फ्लोरीन बॉन्ड, एक है आपका हाइड्रोजन क्लोरीन बॉन्ड। ठीक है, अब इन दोनों की बॉन्ड स्ट्रेंथ को अपन क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं। तो हाइड्रोजन तो आपके पास क्या है, सेम है, और बेसिकली हो क्या रहा है आपका, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे पार्शियली नेगेटिव, दूसरे पे पार्शियली पॉजिटिव। HCl के केस में भी क्या आ रहा है, एक पे पार्शियली नेगेटिव, दूसरे पे पार्शियली क्या आया, पॉजिटिव। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस अपन इसलिए चेक करते हैं कि भाई अगर आप मान लो इनका डिफरेंस इलेक्ट्रॉन ए हाइड्रोजन और फ्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा हुआ तो फ्लोरीन क्या करेगा, हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा अपनी डायरेक्शन में खींचेगा, और अगर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन अपनी डायरेक्शन पे खींचेगा तो आप बोलोगे इस पे जो पार्शियली चार्ज आएगा उसका वैल्यू क्या होगा, ज़्यादा। इस पे जो पार्शियली चार्ज आया उसका वैल्यू क्या होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, और अगर हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन फ्लोरीन ने पार्शियली अपने डायरेक्शन में अट्रैक्ट कर लिए तो हाइड्रोजन पे क्या चार्ज आएगा आपका, पार्शियली पॉजिटिव। हाइड्रोजन पे कौन सा चार्ज आएगा, पार्शियली पॉजिटिव। समझे इतनी चीज? ठीक है, तो अगर आप कंपेयर करते हो हाइड्रोजन और फ्लोरीन में, बताओ किसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है आपका, याद करो बोला था ना फोन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है आपका, ज्यादा रहता है। फोन का मतलब फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। तो फ्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है किससे, क्लोरीन से। तो यहाँ पे जो पार्शियली चार्ज डेवलप हुआ वो क्या होगा, ज्यादा होगा। और अगर चार्ज ज्यादा हुआ तो आप बोलोगे force of attraction directly proportional to Q one Q two upon क्या होगा, आर स्क्वायर. तो आपका क्यू वन क्यू टू का अगर वैल्यू ज्यादा हुआ तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, ज्यादा होगा। और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा हुआ तो आप बोल सकते हो बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगा, ज्यादा रहेगा। बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगा, ज्यादा रहेगा। इतनी चीज क्लियर हुई। तो एक स्टेटमेंट भी लिख लेना यहाँ पे, ये थर्ड पॉइंट आ गया, स्टेटमेंट भी लिख लेना यहाँ पे, बॉन्ड स्ट्रेंथ, एक स्टेटमेंट भी लिख लेना, higher, higher in the, higher in the electronegative difference, higher in the electronegativity, electronegativity difference, more will be, more will be strength of bond, more will be strength of bond, more will be strength of bond. इतनी बात क्लियर हुई, तीनों पॉइंट क्लियर हुआ। सबसे पहले बात की अपन ने नॉमेनक्लेचर बाइनरी कंपाउंड का, फिर उसके बाद बात किया अपन ने परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर का, और तीसरा पॉइंट क्या बात किया अपन ने कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा होगा तो बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगा आपका, ज्यादा रहेगा। बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगा अपने पास, ज्यादा रहेगा। ठीक है, फाइन। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट आता है अपने पास मेटेलिक कैरेक्टर। फोर्थ पॉइंट क्या आता है आपका, मेटेलिक कैरेक्टर। अब मेटेलिक कैरेक्टर बताओ क्या हुआ। मेटेलिक कैरेक्टर का मतलब मेटल के जैसा कैरेक्टरिस्टिक्स। और मेटल किसको बोलते हो, मेटल का मतलब जो आपका इजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सके या जिसमें इजीली लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन रहे और वो क्या कर सके आपका कैटायन फॉर्म कर सके। तो आप क्या बोलोगे, मेटल में क्या रहेगा आपका, टेंडेंसी रहेगा to form cation by loss of electron. ठीक है, इतनी चीज। और इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ठीक है, ये तो सबको पता है। तो मेटल आपको पता चला कि भाई मेटल क्या बोलोगे, मेटल का मतलब जो इलेक्ट्रॉन क्या करे, लूज करे। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे भी आप बता सकते हो मेटेलिक कैरेक्टर किसका ज्यादा रहेगा। तो अगर मान लो आपके पास, ठीक है, सोचना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर किसी का ज्यादा हुआ तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा। अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा हुआ तो वो इजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा क्या आपका, नहीं करेगा। तो अपन ये चीज भी बोल सकते हैं, यहाँ पे नोट करके एक और पॉइंट लिखना कि अगर आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम रहेगा, इसका मतलब वो क्या है आपका? मेटल। अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपका ज़्यादा है तो वो क्या होगा आपका? नॉन मेटल। तो बताओ मेरे को लेफ्ट टू राइट जाने पे क्या होगा आपका? लेफ्ट टू राइट जाने पे जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, जेड इफेक्टिव बढ़ेगा तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज करेगा, और अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज किया तो आप बोलोगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपका क्या होगा? इंक्रीज करेगा। और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज करने से कौन से कैरेक्टर इंक्रीज करेगा आपका? नॉन मेटल कैरेक्टर क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। और अगर नॉन मेटल कैरेक्टर इंक्रीज किया तो आप बोल सकते हो कि मेटेलिक कैरेक्टर क्या होगा? डिक्रीज करेगा। तो फर्स्ट पॉइंट सब लोगों को क्लियर हुआ, on moving left to right जाने पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगा, जिसकी वजह से नॉन मेटल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हुआ आपका? इंक्रीज किया। ठीक है, दूसरा पॉइंट आया on moving down to the group. दूसरा पॉइंट क्या आया आपका? On moving down to the group. तो डाउन टू द ग्रुप जाने पे बताओ क्या फर्क पड़ेगा? On moving down to the group जाने पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज किया, और अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम रहेगा तो आप बोलोगे कौन सा कैरेक्टर आपका इंक्रीज कर रहा है? मेटल कैरेक्टर क्या हो रहा है आपका? मेटेलिक कैरेक्टर इंक्रीज कर रहा है, और आपका non metal, non metal character क्या कर रहा है आपका? डिक्रीज कर रहा है। लेफ्ट टू राइट जाने पे मेटेलिक कैरेक्टर क्या होगा? डिक्रीज करेगा। डाउन टू द ग्रुप जाने पे मेटेलिक कैरेक्टर क्या होगा? इंक्रीज करेगा। और नॉन मेटल कैरेक्टर तो क्या होता है आपका? वाइस वर्सा होगा। अगर एक वैल्यू बता देते हो तो दूसरा वैल्यू क्या होगा? उसके जस्ट अपोजिट रहेगा। इतनी चीज क्लियर हुई? तो चारों एप्लीकेशन सब लोगों को अच्छे से समझा कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के क्या-क्या एप्लीकेशन रहेगी। ठीक है, इसी सीरीज में आज के वीडियो का लास्ट पार्ट रहेगा, वो क्या होगा आपका? To decide nature of oxide. क्या होगा? To decide nature of oxide. ठीक है, अपन बोलते हैं कि भाई ऑक्साइड कितना होता है आपके पास? तीन टाइप का होगा। कौन कौन सा? एसिडिक, बेसिक और क्या होगा? एम्फोटेरिक। कौन कौन से ऑक्साइड होंगे? एसिडिक, बेसिक और थर्ड क्या होगा? एम्फोटेरिक, जिनकी अपन बात बाद में करेंगे। अभी अपन सिंपल नेचर ऑफ ऑक्साइड वगैरह की बात कर रहे हैं। अपन किसकी बात कर रहे हैं? नेचर ऑफ ऑक्साइड की बात कर रहे हैं। ठीक है, अब ऑक्साइड क्या हुआ? ऑक्साइड का मतलब क्या हुआ? आपके पास कोई भी एलिमेंट है, आपके पास क्या है? कोई एलिमेंट एक्स है, उसने बॉन्ड किसके साथ बना रखा है? ऑक्सीजन के साथ। ऑक्साइड क्या है? अ, कोई एलिमेंट क्या है? एक्स, उसने बॉन्ड किसके साथ बना रखा है? ऑक्सीजन के साथ। तो इसको क्या बोलोगे आप? Oxide of element. Oxide of क्या हुआ? एलिमेंट। अगर ऑक्साइड ऑफ एलिमेंट की अगर आप रिएक्शन किसके साथ कराते हो? वाटर के साथ, और वो किसमें करा लिया आपने? एक्सेस में करा दिया। Oxide of, oxide of element की रिएक्शन आपने एक्सेस ऑफ वाटर के साथ करा दिया, तो आपके पास कौन सा कंपाउंड फॉर्म करेगा? एक्स ओ और क्या हुआ? एच। कौन सा कंपाउंड फॉर्म करेगा? एक्स ओ और एच। ठीक है, अपन इधर भी लिख रखा है आपका एक्स ओ क्या है? ऑक्साइड ऑफ एन एलिमेंट है। इसकी रिएक्शन किससे करा दिया अपन ने? एक्सेस ऑफ वाटर के साथ रिएक्शन करा दिया, तो आपके पास क्या फॉर्म करेगा? एक्स ओ एच फॉर्म करेगा। कौन सा बॉन्ड फॉर्म करेगा? X O H bond form करेगा। इतनी चीज क्लियर हुई सब लोगों के कि आपके पास कौन सा बॉन्ड फॉर्म करेगा? X O H bond form करेगा। ठीक है, अब बात आती है कि भाई इसमें अपने को कैसे पता चलेगा कि भाई ये आपका एसिडिक ऑक्साइड है कि बेसिक ऑक्साइड है। तो याद करो नाइन टेंथ में आपने थोड़ा बहुत पढ़ रखा होगा एसिड बेस, वहाँ पे अपन ने बोला था कि ऐसा स्पीसीज जो आपका H plus donate करे वो क्या होगा आपका एसिड। ऐसा स्पीसीज जो क्या डोनेट करे, OH डोनेट करे, वो क्या होगा? बेस। OH डोनेट करे तो वो क्या होगा आपका? बेस रहेगा। इतनी चीज ठीक है। तो अगर अपन बात करें कि भाई जो अपने पास ये कंपाउंड बना, अगर यहाँ पे OH बॉन्ड ब्रेक होता है, इसमें दो पॉसिबिलिटी आई। एक तो क्या होगा आपका OH बॉन्ड ब्रेक हुआ तो इधर नेगेटिव और इधर क्या आएगा आपका पॉजिटिव। दूसरा अगर आप बोलोगे कि भाई XO bond अगर आपका ब्रेक होता है तो क्या पॉसिबिलिटी आएगा आपका X positive और OH क्या आएगा आपका नेगेटिव। ये दो केस पॉसिबल हैं। तो अगर H positive बन रहा है इसका मतलब क्या है, ये आपके पास एसिड आएगा। OH नेगेटिव हुआ तो क्या होगा आपका बेस होगा। सेम स्टोरी अपन बात कर लेंगे ऑक्साइड के लिए कि अगर आपका कोई भी ऑक्साइड है वाटर के साथ एक्सेस में रिएक्शन कराने पे आपको अगर OH मिल रहा है तो आप क्या बोलोगे, ये तो कौन सा ऑक्साइड होगा, बेसिक। अगर यहाँ पे H positive मिल रहा है तो आप क्या बोलोगे, ये कौन सा ऑक्साइड होगा आपका, एसिडिक ऑक्साइड रहेगा। इतनी चीज पता चली सब लोगों को, ठीक है। इसका एक ट्रिक भी रहता है, डायरेक्टली भी अपन बता सकते हैं, बट अपन एक बार डिटेल से बात करते हैं कि कौन सा बॉन्ड आपके पास क्या-क्या पॉसिबिलिटी रहेगा। अपन बात कर रहे हैं डिटेल में कि भाई अपने पास क्या पॉसिबिलिटी रहेगा, ठीक है। तो इस सीरीज में अपन बोलते हैं कि फर्स्ट पॉइंट, एक मिनट इसको थोड़ा सही कर लेते हैं स्लाइड्स को।
ठीक है, अपन वापस लिखते हैं, अपन ने क्या लिखा, एक्स ओ और क्या लिखा, एच। ठीक है, ओके। अब इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पता है अपने को, हाइड्रोजन का याद रखना इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितना होता है, 1.4। और अगर ऑक्सीजन की बात करो तो ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है, 3.5। लास्ट लेक्चर में कुछ लोग बोल रहे थे कि सर हमें सारा वो टेबल इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला मेमोराइज करना होगा क्या? नहीं, आप याद रखो फ्लोरीन का, ऑक्सीजन का, नाइट्रोजन का और क्या याद रख लेना, हाइड्रोजन, इतना बहुत है। मतलब कभी भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा कि सल्फर का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बताओ, सोडियम का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बताओ। ठीक है, अब बात आई कि भाई अपने को पता चल गया ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितना है अपने पास, 3.5, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगा आपका, 1.4। ठीक है, इतनी चीज। नेक्स्ट, अब अपन बोलते हैं कि भाई अगर मान लीजिए ये बॉन्ड ज्यादा पोलर हुआ, आपके पास क्या हुआ, पहला केस हुआ कि अगर आपके पास OH बॉन्ड क्या हुआ, ज्यादा पोलर हुआ, तो आप क्या बोलोगे, OH बॉन्ड क्या कर जाएगा आपका, ब्रेक कर जाएगा। दूसरा केस क्या पॉसिबल है कि अगर आपका XO bond more polar है, XO bond क्या है आपका, ज्यादा पोलर हुआ, तो आप क्या बोलोगे कि XO bond क्या कर जाएगा आपका, ब्रेक कर जाएगा। XO bond क्या कर जाएगा आपका, ब्रेक कर जाएगा। अब पोलर वोलर का मतलब क्या हुआ, पोलर का मतलब क्या हुआ, इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस, इनकी क्या, किसमें डिफरेंस, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस। तो अगर अपने को पता है कि भाई एक का 1.4 है और दूसरे का वैल्यू क्या है आपका 3.5, तो दोनों में डिफरेंस कितना आया 1.4, दोनों में डिफरेंस कितना आया आपका 1.4। तो अपन बोलते हैं कि भाई इसका डिफरेंस क्या बोल दिया अपन ने, डेल्टा वन, इसका डिफरेंस क्या बोल दिया अपन ने, डेल्टा टू। एक का डिफरेंस क्या बोला, डेल्टा वन, और दूसरे का डिफरेंस क्या बोल दिया अपन ने, डेल्टा टू। और जितना ज़्यादा आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस ज़्यादा रहेगा, इसका मतलब वो वाला बॉन्ड क्या है आपका, पोलर है। तो आप याद रखना अगर डेल्टा अगर आपका वैल्यू ज़्यादा होगा, इसका मतलब वो बॉन्ड क्या है आपका, मोर पोलर, वो बॉन्ड क्या होगा, मोर पोलर। अब मोर पोलर का मतलब क्या हुआ, मोर का मतलब ज़्यादा, पोलर का मतलब क्या हुआ, दो पोल बनेंगे। पोलर का मतलब क्या होगा, दो पोल आपके पास फॉर्म करेंगे। इसको इस तरह से समझो, ए और बी में क्या है, बॉन्ड है। ए और बी में क्या है आपके पास, बॉन्ड है, और अगर ए और बी में बॉन्ड है तो इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस की वजह से एक पे पार्शियली पॉजिटिव और दूसरे पे क्या आएगा, पार्शियली नेगेटिव। तो अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा हुआ तो आप बोलोगे कि भाई ये वाले बॉन्ड ब्रेक होने का टेंडेंसी क्या होगा आपका, ज़्यादा होगा। ये वाला बॉन्ड ब्रेक होने का टेंडेंसी क्या होगा आपके पास, ज़्यादा रहेगा। ठीक है, तो अपने पास दो पॉसिबिलिटी है। पहला क्या पॉसिबल है कि अगर आपका डेल्टा टू का वैल्यू ग्रेटर देन क्या पॉसिबल है, डेल्टा वन पॉसिबल है। दूसरा पॉसिबिलिटी डेल्टा वन, एक तो delta one less than delta two होगा, दूसरा पॉसिबिलिटी है delta one greater than delta two, ये दो पॉसिबिलिटी है। तो अगर आपका डेल्टा टू का वैल्यू ज्यादा हुआ, इसका मतलब ये वाला बॉन्ड क्या आया आपका, ज्यादा पोलर हुआ। और अगर ये बॉन्ड ज्यादा पोलर हुआ तो आप बोलोगे अपने पास क्या मिलेगा, ये बॉन्ड ब्रेक होते ही क्या आएगा, एक्स पे पॉजिटिव आएगा और अपने को क्या मिलेगा, ओ एच नेगेटिव। और जैसे ही ओ एच नेगेटिव मिला, इसका मतलब ये कौन सा ऑक्साइड होगा आपका, बेसिक ऑक्साइड। ये कौन सा ऑक्साइड होगा आपके पास, बेसिक ऑक्साइड। और अगर आप दूसरे में बात करते हो कि अगर डेल्टा वन का वैल्यू ज्यादा होगा डेल्टा टू से, तो आप बोलोगे कि भाई ये वाला बॉन्ड क्या होगा, ये वाला बॉन्ड क्या होगा, ज्यादा पोलर। और जैसे ही ये बॉन्ड ब्रेक हुआ तो अपने को क्या मिलेगा आपको, X O negative plus H positive. X O negative और साथ में क्या मिलेगा, एच पॉजिटिव। एच पॉजिटिव का मतलब क्या हुआ आपके पास, एसिडिक ऑक्साइड। क्या मिला अपने पास, एसिडिक ऑक्साइड। इतनी चीज ठीक है, एसिडिक बेसिक ऑक्साइड, ये वाला पार्ट समझा सब लोगों को, ठीक है। अब एक काम करना, एक शॉर्टकट या एक ये शॉर्टकट वाला पार्ट याद रखना। अगर आपके पास क्या है, मेटल ऑक्साइड है, कौन सा ऑक्साइड है, मेटल ऑक्साइड हुआ तो वो आपके पास बेसिक इन नेचर रहेगा। और दूसरा पॉइंट क्या याद रखना, नॉन मेटल ऑक्साइड क्या होगा आपका, एसिडिक इन नेचर रहेगा। मेटल ऑक्साइड क्या होगा, acidic in nature, metal oxide basic in nature होगा। और नॉन मेटल ऑक्साइड क्या होगा आपके पास, एसिडिक इन नेचर रहेगा। ठीक है, इतनी बात। अब ये स्टेटमेंट क्यों लिखा अपन ने, डायरेक्टली क्यों लिखा, तो उसकी बात करते हैं। मेटल का मतलब क्या हुआ, जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, कम। जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, हाइड्रोजन से अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हुआ, मान लो आपके पास, अपन अज्यूम कर लेते हैं, मान लो आपके पास क्या है, मेटल, मेटल का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन से कम है तो अप्रॉक्स करते हैं 1.4 से वैल्यू कम, क्या अज्यूम कर लेते हैं, 1।
और अगर आपका क्या है, नॉन मेटल है, क्या है, नॉन मेटल है, तो हाइड्रोजन से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा, तो अपन अज्यूम क्या कर लेते हैं, टू। तो एक पहला केस लेते हैं, अगर आपके पास X क्या है, मेटल, X क्या है आपके पास, अगर X metal हुआ तो ये तो डिफरेंस पता ही है, ये तो ऑलवेज 1.4 होगा। अब अगर इसको कंपेयर करते हो, X अगर आपके पास क्या हुआ, मेटल हुआ, तो बताओ 1 माइनस थ्री पॉइंट फाइव का डिफरेंस कितना होगा, 2.5। गलत लिखा क्या मैंने, ठीक है, 1 माइनस अगर अपन यहाँ पे बात करें, ये वैल्यू गलत लिख दिया अपन, इनका डिफरेंस कितना होगा आपका 2.1, इनका डिफरेंस कितना हुआ आपका 2.1, और यहाँ पर डिफरेंस कितना आया आपका 2.5। तो बताओ कौन से में डिफरेंस ज़्यादा है, डेल्टा 2 का वैल्यू ज़्यादा है कि डेल्टा 1? तो आप बोलोगे डेल्टा 2 का वैल्यू ज़्यादा हुआ। तो अगर आप मेटल लेते हो तो आपके पास कौन सा बॉन्ड ब्रेक होगा, एक्सओ बॉन्ड ब्रेक होगा, और जैसे ही एक्सओ बॉन्ड ब्रेक होगा आपके पास क्या फॉर्म करेगा, OH नेगेटिव। OH का मतलब क्या हुआ, बेसिक, और ये आपका कौन सा ऑक्साइड होगा, बेसिक ऑक्साइड रहेगा। तो भाई एक काम करना, जो भी थोड़ी देर पहले 1.4 लिखा था उसको आप करेक्ट करके क्या लिख लेना, 2.1, उसको करेक्ट करके क्या लिख लेना आप, 2.1। तो पहला मेटल वाला केस क्लियर हुआ सब लोगों को कि if X is equal to क्या हुआ, मेटल। अगर इसके नीचे लिखना चाहो, X अगर आपका मेटल हुआ तो क्या बोलोगे, ये डिफरेंस आ रहा है 2.1, अपन ने अज्यूम किया 1, तो ये डिफरेंस कितना होगा 2.5, ये बॉन्ड ब्रेक हुआ तो आपके पास सॉल्यूशन में क्या मिलेगा, OH नेगेटिव। सॉल्यूशन में क्या मिलेगा, OH नेगेटिव। और अगर आप नॉन मेटल कंसीडर करते हो तो आपने लिखा XOH, और नॉन मेटल का अपन ने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अप्रॉक्सीमेटली अज्यूम किया है 2, तो ये डिफरेंस कितना आ रहा था आपका 2.1, और अगर इसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2, इसका 3.5, ये डिफरेंस कितना आएगा आपका 1.5। तो दोनों में से बताओ कौन सा बॉन्ड ब्रेक होने का ज़्यादा टेंडेंसी है, वो वाला बॉन्ड जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस क्या है ज़्यादा। तो आप बोलोगे ये वाला बॉन्ड ब्रेक होने का ज़्यादा टेंडेंसी है। तो अब जैसे ही ये बॉन्ड ब्रेक हुआ तो आपके पास क्या मिला, H plus, और क्या मिला, XO negative. और H plus मिलते ही आप क्या बोलोगे कि भाई ये क्या है हमारे पास, एसिड। ये क्या है आपका, एसिड। इसीलिए अपन ने बोला कि जितने भी आपके पास नॉन मेटल ऑक्साइड होगा उनका नेचर क्या होगा, एसिडिक। और जो भी आपके पास मेटेलिक ऑक्साइड होंगे उनका नेचर क्या होगा आपका? बेसिक। मेटेलिक ऑक्साइड का नेचर क्या होगा आपके पास? बेसिक रहेगा। इतनी चीज क्लियर हुई। तो अपन ने बताया इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस के बेसिस पे अपन नेचर ऑफ ऑक्साइड बता सकते हैं। उसमें मेथड क्या बोला कि आपने क्या लिया, कोई भी मेटल का ऑक्साइड या किसी भी एलिमेंट का ऑक्साइड लिया अपन ने। अब ऑक्साइड को क्या किया अपन ने, एक्सेस ऑफ वाटर ऑक्साइड को क्या किया, वाटर में ऐड कर दिया, या बोल दिया, या उसको दूसरे फॉर्म में बोल सकते हो, ऑक्साइड की एक्सेस ऑफ वाटर के साथ रिएक्शन कराई आपने। अब जैसे ही ऑक्साइड की एक्सेस ऑफ वाटर के साथ रिएक्शन कराते हो तो आपके पास क्या बनेगा, XOH। क्या फॉर्म करेगा, XOH। और ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितना रहता है, 3.5, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 1.4, तो ये डिफरेंस कितना होगा आपका 2.1। ये डिफरेंस कितना होगा 2.1। वो करेक्ट कर लेना, 1.4 नहीं रहता, ये डिफरेंस कितना होगा आपका 2.1। इतनी चीज ठीक है। अब अपन बोलते हैं कि दो पॉसिबिलिटी है, या तो आपका XO बॉन्ड ब्रेक कर जाए, या तो XO बॉन्ड ब्रेक कर जाए, या आपका OH बॉन्ड ब्रेक कर जाए। अगर XO बॉन्ड ब्रेक करेगा तो आपको OH मिलेगा, OH मिलने का मतलब कौन सा ऑक्साइड है, बेसिक। अगर OH बॉन्ड ब्रेक किया इसका मतलब क्या मिलेगा, H पॉजिटिव, और H पॉजिटिव का मतलब क्या होगा आपके पास, एसिडिक ऑक्साइड रहेगा। ठीक है, इतनी चीज। और उसको अपन एक एग्जाम्पल के थ्रू बात किया था कि अगर एक मेटल ले लो और एक नॉन मेटल ले लेते हो, x is equal to, एक बार अपन ने मेटल कंसीडर किया, एक बार X is equal to non metal consider किया, तो अपने को पता चला कि अगर मेटल लेते हो तो आपका बेसिक ऑक्साइड होगा, और अगर आप नॉन मेटल कंसीडर करते हो तो ये कौन सा ऑक्साइड होगा आपका, एसिडिक ऑक्साइड रहेगा। इतनी चीज क्लियर हुई, किसी के कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, फाइन। अब एक पुराना पार्ट रहता है, मतलब आप वैसे नाइन टेंथ में पढ़ चुके हो, फिर भी एक नोट करके एक और पॉइंट लिखिएगा, नोट करके लिखिए टाइप्स ऑफ एसिड। नोट करके क्या लिखिए आप, टाइप्स ऑफ एसिड। क्या लिखा अपन ने, टाइप्स ऑफ एसिड। एसिड की अगर अपन बात करें तो अपन बोलते हैं दो टाइप के आपके पास एसिड रहेगा। पहला क्या होगा आपका, ऑक्सी एसिड, और सेकंड वाला क्या होगा आपका, हाइड्रा एसिड। एक क्या होगा, ऑक्सी एसिड, और दूसरा क्या होगा आपका, हाइड्रा एसिड। अब इसमें शॉर्ट फॉर्म में याद रखना, ऑक्सी एसिड का मतलब क्या हुआ, ऑक्सी एसिड का मतलब क्या हुआ कि आपका नॉन मेटल, अगर आपके पास क्या है, नॉन मेटल किससे कनेक्टेड है, अगर OH से कनेक्टेड है, क्या बोला अपन ने, नॉन मेटल आपका OH से कनेक्टेड है, इसका मतलब वो कौन सा एसिड होगा, वो क्या होगा, एसिड। और कौन सा एसिड होगा, ऑक्सी एसिड। एग्जाम्पल इसका मतलब क्या हुआ कि अब बताओ H two S O four बोलते हो तो इसका नाम क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड। बताओ ये एसिड है कि बेस, कि भाई नाम में ही एसिड आ गया तो क्या होगा, एसिड रहेगा। और अगर आप H two S O four के स्ट्रक्चर की बात करो तो इसका स्ट्रक्चर बोलते हो double bond oxygen, double bond oxygen, oxygen और क्या लिखा, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और क्या लिखा आपने, हाइड्रोजन। एसिड का मतलब क्या हुआ, जो आपका H पॉजिटिव डोनेट करे, ठीक है। और H पॉजिटिव डोनेट करने के लिए क्या कंडीशन है आपका, नॉन मेटल। याद करो थोड़ी देर पहले लिखा था अपन ने कि आपने नॉन मेटल किससे कनेक्टेड है आपका, OH के साथ। नॉन मेटल किसके साथ कनेक्टेड है, OH के साथ। अगर नॉन मेटल OH के साथ कनेक्टेड है तो आप क्या बोलोगे, OH बॉन्ड ज्यादा पोलर होगा। और अगर ज्यादा पोलर हुआ तो आप बोलोगे OH बॉन्ड ब्रेक होते ही आपको क्या मिलेगा, H पॉजिटिव. और H पॉजिटिव का मतलब क्या होगा आपका, एसिडिक या एसिड। सेम स्टोरी यहाँ पे आता है कि अगर बात करते हैं OH, ये OH किससे कनेक्टेड है, सल्फर से। अब बताओ सल्फर आपका मेटल है कि नॉन मेटल है, तो आप बोलोगे सल्फर क्या है आपका, नॉन मेटल। और अगर नॉन मेटल से OH कनेक्टेड हुआ तो आप बोलोगे ये वाला बॉन्ड क्या होगा, ज्यादा पोलर। अगर ये बॉन्ड ज्यादा पोलर होगा तो आप बोलोगे अपने को क्या मिलेगा, H पॉजिटिव. अपने को क्या मिलेगा, H पॉजिटिव. H पॉजिटिव का मतलब क्या हुआ, एसिड। बोलते ना भाई एसिड क्या रहेगा, जो आपका एक्वस सॉल्यूशन में H पॉजिटिव डोनेट करे। तो आपका ऑक्सी एसिड क्या होगा, non metal species, non metal से अगर आपका OH ग्रुप कनेक्टेड है तो वो क्या होगा आपका, एसिड रहेगा, ठीक है। अब जैसे अगर बात करें CaOH, दिखने में लगेगा आप भाई साहब ये भी बोलोगे एसिड होगा बेस होगा, तो सोचना थोड़ा कि भाई OH किससे कनेक्टेड है, कैल्शियम से कनेक्टेड है। अब बताओ कैल्शियम क्या है आपका, मेटल की नॉन मेटल? बोलोगे कैल्शियम क्या है आपका, मेटल। अगर मेटल हुआ तो आप बोलोगे कौन सा बॉन्ड ज्यादा पोलर होगा, ये बॉन्ड ज्यादा पोलर होगा। अब जैसे ये बॉन्ड पोलर होगा तो आपके पास क्या मिलेगा, OH आयन। OH आयन हुआ तो इसका मतलब क्या होगा आपका, बेस। OH आयन मिला इसका मतलब क्या हुआ, बेस। तो नोट करके, मतलब नोट तो लिखा ही था, तो आपके पास सेकंड स्टेटमेंट क्या आ गया, अगर OH ग्रुप किससे कनेक्टेड है, मेटल के साथ कनेक्टेड है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये क्या है आपके पास, बेस। ये क्या है आपके पास, बेस रहेगा। इतनी बात क्लियर हुई? तो अगर OH ग्रुप को देखते ही कभी ये मत बोलना एसिड होगा या बेस, आपको चेक करना रहेगा कि अगर OH ग्रुप मेटल के साथ कनेक्टेड है तो वो क्या होगा, ऑक्सी एसिड। और यही OH ग्रुप अगर आपके पास किससे कनेक्टेड है, नॉन मेटल के साथ हुआ तो एसिड, और अगर मेटल के साथ कनेक्टेड हुआ तो आप क्या बोलोगे कि भाई साहब ये क्या है हमारे पास, बेस रहेगा। इतनी बात क्लियर हुई सब लोगों के, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट आता है आपका कौन सा acid, hydra acid. Second point क्या आता है आपका, हाइड्रा एसिड। हाइड्रा एसिड का मतलब क्या हुआ कि भाई आपका हाइड्रा एसिड में लिखना नॉन मेटल प्लस क्या होगा आपका हाइड्रोजन, नॉन मेटल प्लस क्या होगा आपका hydrogen. For example H C L, H F, H I. यहाँ पे हाइड्रोजन किससे कनेक्टेड है आपका, नॉन मेटल के साथ कनेक्टेड है, तो ये कौन सा एसिड होगा आपका, हाइड्रा एसिड रहेगा। याद रहेगी इतनी चीज। तो अपन ने बोला टाइप्स ऑफ एसिड में एक ऑक्सी एसिड होता है, दूसरा क्या आएगा, हाइड्रा एसिड। ऑक्सी एसिड का मतलब क्या हुआ, अगर आपका OH ग्रुप किससे कनेक्टेड है, नॉन मेटल से, और हाइड्रा एसिड का मतलब क्या हुआ, नॉन मेटल किससे कनेक्टेड है आपका, हाइड्रोजन से। ठीक है इतनी चीज। तो अगर नॉन मेटल से OH हुआ तो एसिड, और अगर नॉन, नॉन मेटल से अगर आपका मेट, सॉरी मेटल से अगर OH ग्रुप कनेक्टेड है तो वो क्या होगा आपका, बेस। एसिड और बेस में पता चला, कभी भी OH देख के एसिड या बेस डायरेक्टली मत सोचना, देखना OH किससे कनेक्टेड है। अगर नॉन मेटल से कनेक्टेड है तो क्या होगा, एसिड, और यही OH अगर मेटल से कनेक्टेड है तो क्या बोलोगे आप, बेस। तो type of acid base clear हुआ सब लोगों के, ओके फाइन। तो अभी पुरानी वाली चीज को क्या करते हैं अपन, कंटिन्यू करते हैं। जैसे थोड़ी देर पहले बोला था ना अपन ने टाइप्स ऑफ ऑक्साइड की बात की थी, किसकी बात की थी अपन ने, टाइप्स ऑफ ऑक्साइड। ऑक्साइड का मतलब क्या हुआ, कोई पर्टिकुलर एलिमेंट है वो किससे कनेक्टेड होगा आपका, ऑक्सीजन से। कोई भी पर्टिकुलर एलिमेंट है वो किससे कनेक्टेड है आपका, ऑक्सीजन से। अगर आपके पास, अगर आप इसकी रिएक्शन वाटर के साथ करा देते हो तो क्या फॉर्म करेगा आपका, एक्स ओ और क्या फॉर्म किया, एच। आपके पास क्या फॉर्म करेगा, एक्स ओ एच फॉर्म किया। अभी दो पॉसिबिलिटी है कि आपका एसिड भी पॉसिबल है और क्या पॉसिबल है आपका बेस। ठीक है इतनी चीज, ओके। तो टाइप्स ऑफ ऑक्साइड में सबसे पहले लिखना एसिडिक ऑक्साइड। सबसे पहले क्या आएगा आपका, एसिडिक ऑक्साइड। तो इसका फर्स्ट स्टेटमेंट क्या होगा आपका, solution in water will be acidic in nature. कि भाई एसिडिक ऑक्साइड है, इसका मतलब वो क्या डोनेट करेगा वाटर में, एच पॉजिटिव। वाटर में एच पॉजिटिव डोनेट करने का मतलब क्या हुआ, ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा। और ये बॉन्ड कब ब्रेक होगा, अगर आपके पास एक्स क्या है आपका Non metal. X क्या है आपका? Non metal. तो आप बोल सकते हो एसिडिक ऑक्साइड में फर्स्ट स्टेटमेंट क्या लिखा, solution in water will be acidic in nature. Second क्या लिखना, non metal oxides are acidic in nature. क्या लिखोगे? Non metal oxides, non metal oxides are acidic in nature. Non metal oxides क्या होगा आपका? एसिडिक इन नेचर रहेगा। इतनी बात ठीक है। अब ये तो ऑब्वियस सी बात है कि भाई आपके पास क्या होगा, एसिड किसके साथ रिएक्ट करेगा? बेस के साथ। किसके साथ रिएक्शन नहीं करता? एसिड के साथ। लिख लो, बट इसका कोई अलग से वो नहीं रहता, ये तो कॉमन सेंस है, सबको अपने को पता ही रहता है। ठीक है, इतनी चीज फर्स्ट सेकेंड ये थर्ड पॉइंट पता चला। फोर्थ पॉइंट में लिखना, फोर्थ पॉइंट में लिखना acidic, acidic oxides, acidic oxides will form, will form oxy acids, oxy acids, oxy acid in uh, oxy acid in on dissolving in water, on dissolving in water, on dissolving in water. इसका मतलब क्या हुआ कि आपने लिया एसिडिक ऑक्साइड, उसको आपने खट से किसमें ऐड कर दिया, मान लो आपने क्या लिया SO2, ठीक है। अब SO2 में सल्फर क्या है, एक सल्फर है, दूसरा ऑक्सीजन। सल्फर बताओ मेटल है कि नॉन मेटल, तो आप बोलोगे सल्फर क्या है, नॉन मेटल। और अपन ने बोला था all non metal oxides, non metal oxides are acidic in nature, तो ये पता चला ये एसिडिक ऑक्साइड हुआ। अब जैसे ही इसको आप खट से वाटर में ऐड करोगे, आपने लिया पानी, पानी में जैसे ही आपने SO2 add करोगे तो आपके पास क्या मिलेगा, एसिड। आपके पास क्या मिलेगा, एसिड। कौन सा एसिड, कौन सा एसिड, ऑक्सी एसिड। कौन सा एसिड, ऑक्सी एसिड। जैसे SO2 को आप वाटर में ऐड करोगे तो क्या मिलेगा, H2SO3, sulphurous acid. SO3 को अगर आप वाटर में ऐड करोगे तो क्या मिलेगा, H2SO4। कौन सा एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड लिखना, सल्फ्यूरिक एसिड। CO2 को अगर आप वाटर में ऐड करोगे तो क्या बनेगा आपका, कार्बोनिक एसिड। तो ये तीनों एसिड के आप नाम याद रखना कि सल्फ्यूरस एसिड का मतलब क्या हुआ, H2SO3, sulphuric acid का मतलब H2SO4, और H2CO3 क्या होगा आपका, कार्बोनिक एसिड रहेगा। चारों पॉइंट याद रहेगा। पहला पॉइंट कि आपके पास एसिडिक ऑक्साइड क्या होगा आपका? वाटर में एसिडिक इन नेचर रहेगा। सेकंड पॉइंट क्या रहेगा आपका? Non metal oxides are acidic in nature. तीसरा पॉइंट ऐसे ही लिखा था कि आपके पास बेस से रिएक्ट करेगा, ये एसिड से रिएक्ट नहीं करेगा। और फोर्थ और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था कि अगर इसको आप वाटर में ऐड करते हो, अगर इसको किसमें डिसॉल्व करते हो, वाटर में ऐड करते हो, तो आपके पास क्या फॉर्म करेगा ये? ऑक्सी एसिड फॉर्म करेगा। क्या फॉर्म करेगा? ऑक्सी एसिड फॉर्म करेगा। इतनी चीज क्लियर हुई। फर्स्ट एसिडिक ऑक्साइड सब लोगों को पता चला, ठीक है, फाइन। नेक्स्ट अगला पॉइंट आता है आपका बेसिक ऑक्साइड। अगला पॉइंट क्या आता है अपने पास? Basic oxide. इसके भी चार स्टेटमेंट लिख सकते हो। पहला पॉइंट क्या होगा आपका? बेसिक इन नेचर होगा। दूसरा पॉइंट क्या लिख सकते हो? Metal oxides are basic in nature. Metal oxide क्या होगा आपका? बेसिक इन नेचर होगा। फर्स्ट हुआ, सेकंड हुआ, थर्ड पॉइंट के भाई ये बेस से रिएक्ट करेगा एसिड के साथ, सॉरी एसिड के साथ रिएक्ट करेगा, बेस के साथ रिएक्ट नहीं करेगा। थर्ड पॉइंट क्या लिखना? Dissolving in water, dissolving in water, dissolving in water, it will form, it will form hydroxide, it will form hydroxide. For example sodium oxide है, वाटर में ऐड करोगे, वाटर ऐड करोगे तो क्या बनेगा? Sodium hydroxide. Calcium oxide है, अब वाटर ऐड करोगे तो क्या बनेगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, तो ये चारों पॉइंट क्लियर हुआ सब लोगों को। ठीक है, एक बार पढ़ोगे तो इतने में क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। ठीक है, अब उसके बाद आता है थर्ड पॉइंट। उसके बाद क्या आता है आपका? Third point. Third point क्या बोलता है आपके पास? थर्ड पॉइंट क्या होगा आपका? Amphoteric oxide. Third point क्या है आपका? Amphoteric oxide. Amphoteric species का मतलब क्या हुआ? ऐसी स्पीसीज, एम्फोटेरिक का मतलब क्या हुआ? ऐसी स्पीसीज जो क्या करती है आपके पास, ऐसी स्पीसीज जो आपके पास एसिड के साथ भी रिएक्ट कर सकता है और बेस के साथ भी रिएक्ट कर सकता है। तो अभी सिर्फ इसका इतना स्टेटमेंट लिखना और डिटेल से इसके बारे में एक चैप्टर रहेगा आपका आयनिक इक्विलिब्रियम, वहां पे अपन बात करेंगे। अभी सिर्फ क्या याद रखना, एम्फोटेरिक स्पीसीज का मतलब, एम्फोटेरिक ऑक्साइड का मतलब क्या हुआ? It can react with acid as well as base. It, it can react with क्या रहेगा? एसिड एज वेल एज क्या होगा? बेस। पहला तो ये स्टेटमेंट लिखा। दूसरा पॉइंट क्या लिखना, जनरली मेटलॉइड्स और elements close, close to metalloid can form amphoteric oxide. क्या लिखा अपन ने? जनरली मेटलॉइड और element close to metalloid can form Amphoteric oxide, can form amphoteric oxide, ठीक है। अब इससे पेपर में एक क्वेश्चन आता है, डायरेक्टली आपको आता है कि चार ऑप्शन दे देगा, पूछेगा बताओ कौन सा आपका एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, कौन सा आपका एम्फोटेरिक ऑक्साइड नहीं है। तो कुछ कुछ स्पीसीज रहती है, जैसे आपने बोल दिया बेरिलियम, दूसरा क्या बोल दिया एस एन, बेरिलियम के बाद नेक्स्ट क्या बोल दिया एस एन, जर्मेनियम, एल्यूमिनियम, जिंक और क्या बोल दिया पीबी। इन सब के ऑक्साइड क्या हो गया आपके पास, इन सब के ऑक्साइड आपके पास नेचर में क्या होगा, एम्फोटेरिक इन नेचर। अब इनके कौन-कौन से ऑक्साइड पॉसिबल है, फर्स्ट का बोल दिया बीईओ, सेकंड का क्या होगा एसएनओ और एसएनओ2, इसका क्या होगा जी ए टू ओ थ्री, इसका क्या होगा A L two O three, Z N O, P B O और P B O two. Directly paper में आता है कि इनमें से कोई एक नाम दिया रहेगा और वो बोलेगा कि बताओ इनमें से कौन सा ऑक्साइड आपका एम्फोटेरिक इन नेचर रहेगा। तो आप क्या याद रखना, एम्फोटेरिक का मतलब क्या हुआ, ऐसे ऑक्साइड जो आपके पास क्या कर सके, एसिड के साथ भी रिएक्ट कर सके और बेस के साथ भी रिएक्ट कर सके, उनको बोलोगे एम्फोटेरिक ऑक्साइड। याद रहेगा इतना। नेक्स्ट अगला स्टेटमेंट आता है इनमें कि भाई एम्फोटेरिक ऑक्साइड होंगे कौन-कौन से, तो उसमें याद रखना कि, अ, याद रखना आपके पास क्या होगा, मेटलॉइड और element close to metalloid can form amphoteric oxide. क्या रहेगा, कैन फॉर्म एम्फोटेरिक ऑक्साइड। इतनी चीज क्लियर हुई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एसिडिक, बेसिक और एम्फोटेरिक तीनों पता चला सबको, ठीक है। और जैसे अपन ने पुरानी वाली प्रॉपर्टीज लिखा था, सेम अभी क्या आएगा आपके पास इनका ट्रेंड। अभी क्या आएगा आपके पास इनका ट्रेंड कि बताइए इनमें से, अब इनका ट्रेंड वैसे ठीक है वो लिख रखा है, मैं एक बार वैसे ही बता देता हूँ। ट्रेंड में आता है first point on moving left to right. Trend में फर्स्ट पॉइंट क्या आता है, on moving left to right. अब बताओ लेफ्ट टू राइट मूव करोगे तो क्या होगा आपके पास, कौन सा कैरेक्टर इंक्रीज करेगा। लेफ्ट टू राइट मूव करने पे मेटलिक कैरेक्टर क्या होगा, डिक्रीज करेगा, और नॉन मेटल कैरेक्टर क्या होगा, इंक्रीज करेगा। और मेरे को बताओ नॉन मेटल ऑक्साइड्स नेचर में क्या होंगे आपके पास, नॉन मेटल ऑक्साइड नेचर में क्या होगा, करेक्ट, आपके पास क्या होगा, एसिडिक इन नेचर। तो आप अगर लेफ्ट टू राइट मूव करोगे तो आपके पास एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा, इंक्रीज करेगा। और अगर एसिडिक कैरेक्टर इंक्रीज कर रहा है इसका मतलब क्या हुआ, बेसिक कैरेक्टर क्या होगा, डिक्रीज करेगा। जैसे मेटल नॉन मेटल एक दूसरे से अपोजिट रहता है, सेम एसिडिक और बेसिक कैरेक्टर भी एक दूसरे से क्या होगा, अपोजिट रहेगा। और ये चीज समझने के बाद आप जो कुछ प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन थे ना जिनमें पूछा था कौन सा ज़्यादा एसिडिक होगा कौन सा ज़्यादा बेसिक होगा, वो पार्ट भी आप क्या कर सकते हो, इजीली सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, इतनी चीज़। तो फर्स्ट पॉइंट आया, on moving left to right metallic character decrease करेगा, और मेटेलिक कैरेक्टर डिक्रीज किया तो इसका मतलब बेसिक कैरेक्टर भी क्या होगा, डिक्रीज करेगा। और on moving left to right non metal character बढ़ा तो आप क्या बोलोगे, एसिडिक कैरेक्टर भी क्या होगा आपका, बढ़ेगा। क्योंकि थोड़ी देर पहले ही बात की थी अपन ने कि भाई आपके ऑक्साइड में अगर आपका नॉन मेटल हुआ तो आपके पास एसिडिक ऑक्साइड होगा, और अगर मेटेलिक ऑक्साइड हुआ तो वो क्या होगा, बेसिक रहेगा। लेफ्ट टू राइट वाला पार्ट समझा सब लोगों को, फाइन। नेक्स्ट, उसके बाद आता है सेकंड वाला point, on moving down to the group. Next part क्या आता है आपका, on moving down to the group. On moving down to the group में बताओ क्या हो रहा है आपका, मेटेलिक कैरेक्टर क्या होगा, इंक्रीज होगा। और अगर मेटेलिक कैरेक्टर इंक्रीज हुआ तो आप क्या बोलोगे, बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा। और नॉन मेटल क्या होगा आपका, नॉन मेटल कैरेक्टर क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। तो आपके पास एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा आपका, डिक्रीज करेगा। क्योंकि थोड़ी देर पहले ही बात किया था मेटेलिक ऑक्साइड नेचर में क्या होगा, बेसिक, और नॉन मेटल ऑक्साइड नेचर में क्या होगा आपके पास, एसिडिक रहेगा। तो ट्रेंड पता चला, लेफ्ट टू राइट का क्या ट्रेंड होगा, डाउन टू the group जाने पे क्या ट्रेंड होगा। सिंपल सा चीज, metal oxide is equal to basic, non metal oxide is equal to क्या होगा आपका, एसिडिक। ठीक है, अब इनके कुछ कुछ अलग अलग क्या रहते हैं आपके पास, रूल भी लिखा देते हैं अपने पास। क्या लिखा देते हैं, कुछ ऑक्सीडेशन नंबर और वो वाला पॉइंट परसेंटेज ऑक्सीजन भी लिखा देते हैं। बट अपन क्या करते हैं, वो वाली चीजें क्या करते हैं, अवॉइड करेंगे। अपन सिर्फ मेटल नॉन मेटल के बेसिस पे ही ये एसिडिक स्ट्रेंथ का, एसिडिक स्ट्रेंथ के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये आपके पास क्या दिया हुआ है, थर्ड पीरियड के एलिमेंट है, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur और क्या है आपका, क्लोरीन। ठीक है, अब बताओ लेफ्ट टू राइट जाने पे क्या होगा आपका, कौन सा कैरेक्टर बढ़ रहा है, on moving left to right जाने पे आपका नॉन मेटल कैरेक्टर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, अब लेफ्ट टू राइट इधर जाओगे, जैसे ही C L two O three की तरफ जाओगे तो आपके पास एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा आपका, इंक्रीज करेगा। और अगर आप राइट टू लेफ्ट की तरफ जाओगे, लेफ्ट साइड में जाओगे तो आप बोलोगे कौन सा कैरेक्टर बढ़ रहा है, मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ेगा। और मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ने का मतलब क्या हुआ, बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा। तो आप बताओ सोडियम की तरफ आप जैसे जैसे जाओगे इसका मतलब क्या हुआ, बेसिक वाला पार्ट इंक्रीज कर रहा है और इधर क्या होगा आपका, एसिडिक वाला पार्ट इंक्रीज कर रहा है। सिंपल सी चीज सोचना, सिंपल सी चीज क्या सोचना, जितना ज्यादा मेटेलिक कैरेक्टर होगा उतना ही ज्यादा बेसिक होगा, जितना ज्यादा नॉन मेटल कैरेक्टर होगा उतना ही क्या होगा आपका, एसिडिक रहेगा। इतनी चीज ठीक है। नेक्स्ट, अगर इनमें पूछे कि भाई साहब बताइए कि इनमें आपका बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या होगा, तो आप क्या बोलोगे, on down to the group basic character क्या होगा, इंक्रीज करेगा। बेसिक कैरेक्टर इंक्रीज क्यों किया, because आपका मेटेलिक कैरेक्टर क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। अब कोई बोले कि भाई मेटल का मतलब क्या हुआ, मेटल का मतलब वो हुआ जो आपका इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, डोनेट, इजीली डोनेट कर सकता है। नॉन मेटल का मतलब क्या हुआ, जो इजीली इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है आपका, एक्सेप्ट कर सकता है। इतनी चीज में किसी के कोई प्रॉब्लम नहीं है, left to right down to the group समझा सब लोगों को, ठीक है। अब ये बोल दो, इसको आप एक और ट्रेंड में ही बोल दो, थर्ड पॉइंट स्टार बना के लिख लेना। यहां पे आता है if the same element is forming oxide in different oxidation state then greater the oxidation number greater will be nature. ये पॉइंट अपने को याद नहीं रखना क्योंकि अपन ने अभी तक पढ़ा ही नहीं है ऑक्सीडेशन नंबर क्या रहता है। आप इसको एक स्टेटमेंट वो याद रख सकते हो कि as percentage oxygen, as percentage oxygen increases, क्या लिख लेना, as, as percentage oxygen, as percentage oxygen increases acidic character increases. As percentage oxygen increases acidic character increases. ये नॉर्मल अपन लिखते हैं, बट अगर ये याद भी नहीं होता आपको, मेटल नॉन मेटल वाला बात याद रहेगा तो 100% ये गारंटी लेता हूं आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। तो अपन यहाँ पे बात करते हैं। अब यहाँ पे मान लेते हैं कि एम एन का ऑक्सी, एम एन क्या है, प्लस टू, यहाँ पे M N three plus, M N four positive, M N six positive, M N seven positive. अब इनमें बताओ किसका मेटेलिक कैरेक्टर सबसे ज्यादा रहेगा, कौन सा कैरेक्टर, मेटेलिक कैरेक्टर। अब बोलोगे कि भाई मेटेलिक कैरेक्टर क्या होता है, बहुत ही अलग सा कुछ होता है क्या? नहीं, कौन इजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, क्या बोलोगे, कौन इजीली इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, जिसके केस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, मिनिमम। तो आपको लगेगा कि भाई इसके केस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है आपका, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, मिनिमम। क्यों हुआ, because number of electron क्या है, मैक्सिमम। अब जैसे जैसे एम एन सेवन की तरफ जाओगे तो आपके पास क्या होगा, एम एन सेवन की तरफ जाओगे तो आपके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम होता जाएगा, और अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम होगा, प्रोटॉन तो सेम है, वो प्रोटॉन उन इलेक्ट्रॉन को ज्यादा अट्रैक्ट करेगा, और ज्यादा अट्रैक्ट करेगा तो क्या बोलोगे आपके पास मेटेलिक कैरेक्टर क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो आप बोलोगे सबसे ज्यादा metallic character M N two positive, इसका मतलब सबसे ज्यादा बेसिक कौन सा होगा, एम एन ओ, और सबसे ज्यादा नॉन मेटेलिक कौन सा होगा, एम एन प्लस सेवन, कौन सा होगा, एम एन प्लस सेवन। ठीक है, तो आपने ऑर्डर क्या बोला, M N two O seven आपका सबसे ज्यादा क्या होगा, एसिडिक रहेगा। ठीक है, अब एक और डाउट आता है, बहुत सारे लोग बोलेंगे सर हमें तो पता ही नहीं है कैसे plus three plus four plus five plus seven जाएगा। कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आगे के एक दो चैप्टर पढ़ोगे वहां पे अपन ऑक्सीडेशन नंबर डिटेल से बात करेंगे। अभी क्यों नहीं पढ़ा, क्योंकि बहुत सारी और चीजें रहती है जो अपने को ऑक्सीडेशन नंबर के लिए रिक्वायर रहेगा। तो अगर ऑक्सीडेशन आपको नहीं आता है तो आप इस रूल से कैलकुलेट कर सकते हो कि अगर आपका ऑक्सीजन परसेंटेज इंक्रीज करेगा, ऑक्सीडेज, ऑक्सीजन परसेंटेज इंक्रीज करेगा तो आप क्या बोलोगे, एसिडिक कैरेक्टर क्या हुआ, बढ़ेगा। आपके पास क्या होगा, एसिडिक कैरेक्टर बढ़ेगा। एक ही एग्जांपल के थ्रू बात कर लेते हैं, एक है एम एन ओ थ्री, एक है M N two O seven. एक एम एन के रिस्पेक्ट में कितने ऑक्सीजन दिख रहे हैं यहाँ पे, एक एम एन के रिस्पेक्ट में तीन, दो के रिस्पेक्ट में सात है तो एक के रिस्पेक्ट में क्या होगा, थ्री पॉइंट फाइव। तो किसके लिए ऑक्सीजन ज्यादा है, सेकंड वाले में। तो आप बोलोगे सेकंड वाले का क्या होगा आपका, एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगा, ज्यादा रहेगा। सेकंड वाले का एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगा आपके पास, ज्यादा रहेगा। इतनी चीज क्लियर हुई सब लोगों के, किसी के कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आज की जो वीडियो में अपन ने बात किया, इतना एप्लीकेशंस वगैरह लिखा कि कौन-कौन सी एप्लीकेशंस अपन ने बात की कि भाई सबसे पहले अपन ने बोला नॉमेनक्लेचर, ठीक है, वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहता। फिर prediction of nature of bond, उसमें एक फॉर्मूला रहता है परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर। हो सकता है कभी जेई वाले पूछ ले तो आप कि भाई पीरियडिक टेबल में कोई ज्यादा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन नहीं बनते, तो हो सकता है ये वाला फॉर्मूला आपको पूछ ले कि भाई एच, एच एफ में बताओ परसेंटेज आयनिक कैरेक्टर कितना रहेगा, और या बोल दे परसेंटेज कोवलेंट कैरेक्टर क्या रहेगा। अगर मान लीजिए किसी में अस्सी परसेंट आयनिक कैरेक्टर है तो बताइए कोवलेंट कितना रहेगा, कि भाई हंड्रेड में से माइनस कर दो तो कितना रहेगा आपका परसेंटेज कोवलेंट कैरेक्टर होगा आपका ट्वेंटी। सेकंड वाली बात क्लियर हुई। नेक्स्ट थर्ड बॉन्ड स्ट्रेंथ में पता चला कि डेल इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आपका ज्यादा हुआ तो आपका बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगा, ज्यादा रहेगा। ठीक है, फिर अपन ने बात किया मेटेलिक नॉन मेटल कैरेक्टर बताया, ठीक है। फिर ये पार्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, नेचर ऑफ ऑक्साइड, ये वाला पार्ट क्या है इंपॉर्टेंट, क्योंकि इससे दो तीन साल से घूम के एक क्वेश्चन वो पूछ लेते हैं कि भाई ब-, चार ऑप्शन दे दिए, पूछेगा कौन सा ज़्यादा एसिडिक ऑक्साइड है, कौन सा ज़्यादा बेसिक ऑक्साइड है, या बोल दे कौन सा एम्फोटेरिक रहेगा, वो आप लोगों को पता रहना चाहिए। तो इसमें अपन ने याद रखने के लिए क्या बोला था, metal oxides are basic in nature and non metal oxides आपका क्या होगा, एसिडिक इन नेचर। वो अपन ने बात की थी पोलर नॉन पोलर बॉन्ड के बेसिस पे अपन ने यहाँ पे बात किया था, ठीक है, इतनी चीज। फिर acid, oxy acid, hydra acid, उनमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर टाइप्स ऑफ ऑक्साइड वो भी बात किया था, ठीक है। फिर आपका जो भी क्वेश्चंस वगैरह रहते हैं सिर्फ इस ट्रेंड के बेसिस पे सॉल्व कर देना। लेफ्ट टू राइट जाने पे नॉन मेटल कैरेक्टर बढ़ेगा, इसका मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगा, बढ़ेगा। डाउन टू the group जाने पे मेटल कैरेक्टर क्या होगा, बढ़ेगा। मेटल कैरेक्टर बढ़ने का मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगा, इंक्रीज करेगा। और तीसरा रूल क्या बोल दिया था, परसेंटेज ऑक्सीजन इंक्रीज किया तो आपका एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगा, इंक्रीज करेगा। परसेंटेज ऑक्सीजन इंक्रीज होने से एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगा आपका, इंक्रीज करेगा, ठीक है। अब एक जनरल क्वेश्चन अपन सॉल्व कर लेते हैं, उसके बाद आज का वीडियो क्या होगा, खत्म हो जाएगा। आपको बताना है, क्वेश्चन लिखिए, arrange them, arrange them in increasing order of, arrange them in increasing order of basic character. Increasing order of क्या रहेगा, बेसिक कैरेक्टर, ठीक है। कुछ भी पूछे, एसिडिक पूछे तो भी बता सकते हो। तो आपको क्या ध्यान रखना, शॉर्टकट, मेटल मतलब बेसिक, नॉन मेटल मतलब एसिडिक। तो सबसे पहले मेटल नॉन मेटल में हटा दो, कार्बन, नाइट्रोजन, ये क्या है आपका नॉन मेटल, और ये भी क्या है नॉन मेटल। इन दोनों में बताओ कौन सा नॉन मेटल कैरेक्टर ज्यादा होगा, तो आप बोलोगे कि भाई नाइट्रोजन वाला नॉन मेटल कैरेक्टर क्या होगा, ज्यादा होगा। नाइट्रोजन का नॉन मेटल कैरेक्टर क्या है, ज्यादा। तो नाइट्रोजन से पहले क्या आएगा आपका, सी ओ टू। ये क्या आ गया, इनका कौन सा ऑर्डर हो गया आपका, एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आया। अब आया लिथियम, सोडियम और कॉपर। अब ये तो एल्कली मेटल है, ये भी एल्कली मेटल है, और ये क्या है, थ्री डी सीरीज एलिमेंट है। इसका मतलब क्या हुआ आपका, एल्कली मेटल क्या होंगे आपके पास, ज्यादा मेटेलिक होगा। याद करो सबसे पहले जो फर्स्ट पीरियड में रहता है कौन से लोग, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium और सीजियम। हाइड्रोजन को अगर हटा देते हो तो ये लोग क्या होंगे, इनमें मेटेलिक कैरेक्टर क्या होगा, मैक्सिमम होगा। और अगर सोडियम और लिथियम में बात करते हो तो आप क्या बोलोगे, सोडियम का मेटेलिक कैरेक्टर क्या होगा आपका, मैक्सिमम मेटेलिक कैरेक्टर। तो मेटेलिक कैरेक्टर का ऑर्डर वन, फिर आया आपका लिथियम, और फिर क्या आया आपका कॉपर। कॉपर क्यों आया, डी ब्लॉक का है, आपके पास क्या है, डी ब्लॉक वाला रहेगा, ठीक है। और अगर सिर्फ आपको बेसिक पूछा है तो डायरेक्टली क्या करो, सबको मेटेलिक कैरेक्टर में एक, एक सबको एक जैसे में लपेट दो। पहला क्या आ गया आपका फर्न, फिर आया लिथियम, फिर क्या आया कॉपर। अब बताओ CO2 और कॉपर और नाइट्रोजन में कौन सा ज्यादा नॉन मेटल है? अगर ये ज्यादा नॉन मेटल है इसका मतलब ये मेटेलिक क्या होगा, सबसे कम होगा। तो आपने क्या लिखा, वन टू थ्री, इसके बाद आया फोर और इसके बाद क्या आया फाइव। तो आपका बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर क्या हो जाएगा आपका, सोडियम ऑक्साइड, फिर लिथियम, लिथियम ऑक्साइड, फिर क्या होगा आपका कॉपर ऑक्साइड, फिर आएगा आपका CO2 और सबसे लास्ट में क्या रहेगा एन टू ओ फाइव। और ये किसका ऑर्डर आएगा आपका, बेसिक स्ट्रेंथ। अगर आपको पूछे कि भाई साहब बेसिक नहीं चाहिए हमें एसिडिक चाहिए, ऑर्डर को क्या कर दो आप, जस्ट रिवर्स कर दो, ठीक है। समझा सब लोगों को? आई होप आज के वीडियो के बाद सभी लोग एसिडिक कैरेक्टर, बेसिक कैरेक्टर वगैरह बता सकते हैं। तो अभी आप क्या कर सकते हो, जो डीपीपी के जो बचे हुए क्वेश्चन थे या एक्सरसाइज थ्री के जो बचे हुए क्वेश्चन थे जिनमें पूछा था एसिडिक और बेसिक कैरेक्टर के क्वेश्चन, वो अभी आप इजीली क्या कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, ओके। बाकी नेक्स्ट लेक्चर में अपन कुछ और जो क्या रहता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के कुछ बचे हुए न्यूमेरिकल रह गए, वो अपन नेक्स्ट वीडियो में या नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय।